नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, कैसे हैं आप? आशा करते हैं बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि यूपी पुलिस कांस्टेबल की भर्ती आ गई है और इसमें सबसे टफ क्या होता है, हमारे लिए सबसे टफ होता है जीएस में कैसे स्कोर करें। तो देखिए, जीएस में स्कोर करने के लिए रामबाण तरीका क्या है, इस पर हम बात करेंगे। और दोस्तों, अगर वाकई में इस तरीके को आप फॉलो करेंगे तो मान के चलिए कि 25 से लेकर के 30 क्वेश्चन तो बहुत आराम से आपके सही हो जाएंगे। बिना तुक्के के 25 से 30 क्वेश्चन सही कर सकते हैं, ठीक है। तो उसी पे हम विस्तृत चर्चा करेंगे क्योंकि समय भी बहुत कम है। मेरे द्वारा जो जीके का वीडियो बनाया गया था, gk gs कैसे तैयार करें, वो तब है जब आपके पास छः महीने आठ महीने का समय रहे, तब उस तरीके को आप फॉलो करेंगे तो बहुत आराम से उसमें भी जीएस में अच्छा स्कोर कर सकते हैं। लेकिन अभी समय कम है, यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए समय बहुत कम है, मान लीजिए कि पैंतालीस से पचास दिन का है। तो हम किस तरीके से पढ़ाई करें, क्या प्लानिंग करें कि हमारा फिर भी अच्छा स्कोर आ जाए। तो देखिए, कोई घूटी तो है नहीं कि पिला दी जाएगी तो आप कंफर्म है कि इतने स्कोर कर लेंगे, लेकिन फिर भी पैंतालीस दिन में ऐसी स्ट्रेटजी हम बताएंगे कि अगर उस तरीके को आप फॉलो करेंगे तो हंड्रेड परसेंट मेरा दावा है कि आप बहुत अच्छा स्कोर करने वाले हैं। और जीके के लिए बेस्ट बुक, बहुत लोगों को तो यही नहीं पता है कि हम किस पुस्तक से पढ़ें कि ज़्यादा क्वेश्चन वहीं से आए। तो कई लोग तमाम पब्लिकेशन की पुस्तकें ले लेते हैं, लेकिन फिर भी वहाँ से कोई उन्हें बेनिफिट नहीं मिलता है। तो हम केवल दो ही पुस्तकों की बात करेंगे। और आप मान के चलिए, मेरा दावा है कि आप एग्जाम दे के आइएगा और फिर उन्हीं किताबों से आप मिलाएंगे तो थर्टी टू थर्टी फाइव क्वेश्चन उन्हीं किताबों से मिलेंगे, हंड्रेड परसेंट वहीं से मिलेंगे। करंट अफेयर को अगर छोड़ दिया जाए तो थर्टी क्वेश्चन बहुत आराम से वहीं से मिल जाएंगे, थर्टी एट क्वेश्चन में थर्टी क्वेश्चन वहीं से मिलेंगे। तो जीएस के लिए जो बेस्ट बुक है उस पर हम बाद में बात करेंगे। पहले हम बात करेंगे कि पैंतालीस दिन में जीएस कैसे पढ़ें। तो देखिए, जीएस पढ़ने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा, सबसे पहले आपको जो पिछले तीन चार साल के पेपर हुए हैं उनको देखिए और देखिए कि हाँ, हिस्ट्री से कहाँ से क्वेश्चन आए हैं। अब जब देखेंगे तो हिस्ट्री से रिपीटेड क्वेश्चन आते हैं, जो टॉपिक है उन्हीं टॉपिक से रिपीट होते हैं क्वेश्चन। फिर देखिए उसको नोट करिए। मान लीजिए हिस्ट्री में आप देख रहे हैं कि गुप्त वंश से लगातार क्वेश्चन आए हैं, तो फिर जैसे गुप्त वंश से लगातार आ रहे हैं तो इसे लिख लीजिए गुप्त वंश, गुप्त वंश, इसको बस ऐसे लिख लीजिए, रफ में लिख लीजिए। फिर आप देखिए बौद्ध धर्म से बार बार रिपीट हो रहे हैं तो फिर लिखिए बौद्ध धर्म, ठीक है। तो इस तरीके से आप स्ट्रेटजी बनाइए। दो दिन आपको लगेंगे, दो दिन भी नहीं लगेंगे, लेकिन मान लीजिए अगर दो दिन भी लग रहे हैं तो इस तरीके से आप लिख लीजिए जो भी क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। जैसे आप फिर आइए पॉलिटी, पॉलिटी में आप देखेंगे तो संविधान सभा से क्वेश्चन आते हैं, संविधान सभा, उसके बाद आपके क्वेश्चन आते हैं प्रस्तावना, और अनुच्छेद एक से लेकर के इक्यावन तक के प्रश्न आते हैं। फिर राष्ट्रपति, उसको जो आपातकाल है उससे प्रश्न आते हैं, फिर महान्यायवादी से प्रश्न आते हैं, नियंत्रण एवं महालेखा से प्रश्न आते हैं। तो जब इस तरीके से पहले आप पिछले सालों के प्रश्न देखिए, फिर साइड में से नोट करिए। अगर हर साल देखेंगे कि इस, इन इन टॉपिक से प्रश्न रिपीट हो रहे हैं तो उनको साइड में नोट करिए। मान लीजिए राष्ट्रपति से क्वेश्चन पूछ रहा है, तो अभी नहीं है कि जो राष्ट्रपति से पिछली बार क्वेश्चन पूछा वही क्वेश्चन अगली बार भी पूछेगा। जैसे राष्ट्रपति से क्वेश्चन पूछ लिया कि राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है या फिर राष्ट्रपति त्यागपत्र किसे सौंपता है, तो अगले साल स्वाभाविक सी बात है कि पूछ लेगा कि राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में राष्ट्रपति का कार्यभार कौन संभालता है, या फिर राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में जो राष्ट्रपति का कार्य है वो कौन करता है। तो इस तरीके से अब ये नहीं कि राष्ट्रपति हम बता दिए तो केवल राष्ट्रपति का जो पिछले सालों का प्रश्न है उसी को आप याद करेंगे, राष्ट्रपति से रिलेटेड सारे प्रश्नों को आप पढ़ेंगे। तो इतिहास हो गया, संविधान हो गया, विज्ञान से आप देखेंगे तो मापन से क्वेश्चन आते हैं ज़्यादा, मापन से, मात्रक से, फिर जो प्रमुख आविष्कारक हैं जैसे एक्सरे का आविष्कार किसने किया, विटामिन की खोज किसने की, फिर केंद्रक की खोज किसने की, ठीक है। तो यहाँ से प्रश्न ज़्यादा बनते हैं आपके। अब ऐसा नहीं है कि डिटेल में पूछ देगा कि किस ब्लड ग्रुप की माता का ब्लड ग्रुप उसके बच्चे का ब्लड ग्रुप होगा, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं। ये बहुत ज़्यादा डिटेल में क्वेश्चन होता है, तो ऐसे क्वेश्चन बहुत कम या फिर पूछे नहीं थे। कांस्टेबल का भर्ती देखने जा रहे हैं आप, ठीक है, ऐसे नहीं कि अब जा रहे हैं एमबीबीएस करने, तो क्वेश्चन वहीं से आएंगे जहाँ से भी उसको लगे कि हाँ बच्चा कुछ ना कुछ जानता है। अब हड्डियों के बारे में अगर पूछेगा तो सबसे पूछ लेगा सबसे छोटी हड्डी, सबसे बड़ी हड्डी, सबसे लंबी हड्डी, सबसे मजबूत हड्डी, यही सब पूछ लेगा। अब ये नहीं पूछेगा कि आ, कान की हड्डियों में कौन से निम्न में से कान की हड्डी में नहीं पाया जाता है, तो तीन हड्डी दे देगा जो कान में है और चौथा अलग कर देगा, ऐसा नहीं है। इतने डिटेल से क्वेश्चन नहीं आएंगे, ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। यूपीएसआई में इतने डिटेल से साइंस में क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं क्योंकि साइंस का नहीं है। आप हाँ पॉलिटी में देखेंगे तो पॉलिटी में कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो डीपली आ जाते हैं। जैसे पंचायती राज व्यवस्था से आपको क्वेश्चन क्या देंगे, अब जैसे बस यही पढ़े होंगे कि बलवंत राय मेहता द्वारा जो द्विस्तरीय इसकी समिति की बात की गई थी, तो उसी पे जैसे अशोक मेहता थे, उन्होंने पंचायती राज व्यवस्था के लिए द्विस्तरीय की मांग की, दो स्तरीय वाली। लेकिन त्रिस्तरीय की बात किसने की? त्रिस्तरीय की बात की थी बलवंत राय मेहता ने। उसके बाद जी वी के राव थे, सिंघवी साहब थे, तो कई लोग थे। तो ऐसा नहीं है कि आपसे फिर वो केवल बलवंत राय मेहता के बारे में पूछेगा, आपके बाद अशोक मेहता के बारे में पूछ सकता है, जी वी के राव के बारे में पूछ सकता है, सिंघवी के बारे में पूछ सकता है, अन्य जो भी है उनके बारे में भी पूछ सकता है। तो क्योंकि आप संवैधानिक कार्य करने जा रहे हैं, न्यायिक कार्य करने जा रहे हैं, तो वहाँ से तो क्वेश्चन पूछ ही लेगा, डिटेल में क्वेश्चन पूछ सकता है। लेकिन अब साइंस की बात करके जाए तो साइंस में इतने ज़्यादा डिटेल से क्वेश्चन नहीं आते हैं। तो आप इतिहास पढ़ लीजिए, संविधान पढ़ लीजिए। अब पढ़ना कैसे है? पढ़ना वही है जो पिछले सालों के प्रश्न देखेंगे और जो क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, पहले तो उनको क्वेश्चन को याद करिए, फिर जो क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं उनके पूरे टॉपिक को पढ़िए। अब प्रस्तावना दे दी तो प्रस्तावना के बारे में पूरा पढ़िए कि प्रस्तावना किस देश से ली गई है, प्रस्तावना की भाषा किस देश से ली गई है, प्रस्तावना की शुरुआत कैसे होती है, प्रस्तावना का अंत किन शब्दों से हुआ, प्रस्तावना में किन नए शब्दों को जोड़ा गया, प्रस्तावना में जो नए शब्द जोड़े गए किन संविधान संशोधन से जोड़े गए और वो संविधान संशोधन किन सन में हुए, ठीक है। तो ऐसे पढ़िए आप। प्रस्तावना को प्रस्तुत किसने किया था, प्रस्तावना किसके द्वारा और कब प्रस्तुत किया गया था। तो प्रस्तावना से लगभग मान के चलिए पचास से ऊपर क्वेश्चन बनते हैं और उन पचास क्वेश्चन को आप तैयार कर लिए तो मान के चलिए कि प्रस्तावना भी तैयार हो गया और साथ ही साथ उसके कुछ मौलिक अधिकार भी तैयार हो जाते हैं। तो बहुत आराम से आप जब डिटेल वाइज पढ़ेंगे तो अभी पैंतालीस दिन का समय है, बहुत आराम से। इसमें मान लीजिए लिखने में आपको लगेगा दो दिन, दो दिन मात्र लगेगा आपको नोट करने में जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उसके बाद इंपॉर्टेंट टॉपिक नोट कर लिए आप, उसके बाद दस दिन में आप हिस्ट्री, पॉलिटी और जियोग्राफी कंप्लीट कर दीजिए। दस दिन में हिस्ट्री, पॉलिटी, जियोग्राफी खत्म कर दीजिए, क्योंकि यहीं से ज़्यादा प्रश्न आते हैं। पॉलिटी से सबसे ज़्यादा प्रश्न आते हैं, उसके बाद हिस्ट्री से प्रश्न आते हैं, फिर आते हैं आपके यूपी स्पेशल से। दस दिन में पढ़ लीजिए तो फिर अगले दस दिन में आप यूपी स्पेशल और साइंस खत्म कर दीजिए, बीस दिन हो गया, ठीक है। यूपी स्पेशल भी हो गया, साइंस भी हो गया। उसके बाद अगले दस दिन में आप केवल करंट अफेयर पढ़िए। तीस दिन में, तीस दिन में बस इन्हीं टॉपिक को पढ़िए, बाकी के जो भी चैप्टर हैं, जो भी सिलेबस में है, उनको आप इग्नोर कर दीजिए। हिस्ट्री हो गया, पॉलिटी हो गया, जियोग्राफी हो गया, यूपी स्पेशल हो गया, साइंस हो गया, करंट अफेयर। तो पॉलिटी से लगभग सात से आठ प्रश्न आएंगे, हिस्ट्री से लगभग छः प्रश्न आएंगे, ज्योग्राफी से लगभग पाँच प्रश्न आएंगे, यूपी स्पेशल लगभग सात से आठ, साइंस से लगभग चार प्रश्न आते हैं, करंट अफेयर से लगभग सात से आठ प्रश्न आते हैं। सोचिए, सात से तेरह, पाँच अठारह, चार बाईस, बाईस सात उनतीस, इकतीस, तीस सात सैंतीस, तो सैंतीस प्रश्न लगभग यहीं से हो ही जाएंगे। अड़तीस में से सैंतीस यहीं से हो जाएंगे। तो ज़्यादा इधर उधर कूदने की आवश्यकता नहीं कि हम इसको भी पढ़ लें उसको भी पढ़ लें, सभी पढ़ने का प्रयास करेंगे तो छूट जाएगा। आप उन्हीं चैप्टर को पढ़े जो कि ज़्यादा रिपीटेड होते हैं, तो यहीं से पढ़िए। तीस दिन में आप पूरा कंप्लीट कर लेंगे। बाकी के जो बचे पंद्रह दिन, उन पंद्रह दिन में इन्हीं जो आप पढ़ रहे थे दस दस दिन करके, उन्हीं को आपको केवल रिपीट करना है, केवल रिपीट रिपीट करना है, रिवीजन करना है। <laughs> तो मात्र तीन तीन घंटे या फिर दो दो ढाई घंटे भी पढ़ेंगे तो बहुत आराम से कंप्लीट कर लेंगे। लेकिन अभी समय बहुत कम है, एग्जाम नज़दीक है, तो इसलिए आप ये मान के चलिए कि टारगेट अपना रखिए आठ से दस घंटे का डेली का, आठ से दस घंटे पढ़िए। और इनमें ज़्यादा क्या पढ़ना है, ज़्यादा पढ़ना है आपको कम से कम दो घंटे रीजनिंग, दो घंटे रीजनिंग, उसके बाद दो घंटे हिंदी पढ़ना है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं, यहाँ से आप नंबर ज़्यादा अंकित कर सकते हैं। उसके बाद आप तीन घंटे पढ़िए कम से कम जीके, इसलिए क्योंकि जीके बहुत ही कम लोग पढ़ना चाहते हैं, लेकिन अगर जीके में आपका स्कोर अच्छा हो गया तो आप कई हज़ार लड़कों से आगे निकल जाएंगे। तो कंपटीशन में आगे जाने का यही मूल तरीका है कि आप जीके को अपना हथियार बनाएं। अगर आपका जीके अच्छा हो गया तो आप कई हज़ार लड़कों से आगे निकल जाएंगे। बाकी रह गई बात मैथ, तो मैथ में ज़्यादा क्वेश्चन आते नहीं हैं। अगर आप एक दिन का टारगेट बनाते हैं आठ घंटे, कम से कम आठ घंटे, एक घंटे आप मैथ पढ़िए, एक घंटे मैथ, ठीक है। अब देखिए तीन दो पाँच दो सात एक आठ, आठ घंटे में बहुत आराम से कंप्लीट कर लेंगे। लेकिन दो घंटे रीजनिंग, दो घंटे हिंदी, तीन घंटे जीके, ये मस्ट है। इससे कम तो आपको पढ़ना नहीं है। इससे कम आप पढ़ेंगे तो आप मान के चलिए कि पैंतालीस दिन में आप सिलेबस कंप्लीट नहीं कर पाएंगे, प्रैक्टिस लगा नहीं पाएंगे। तो ये हो गया। अब हम बात करेंगे जीके के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक कौन सी है। तो देखिए मेरे पास किताबों की संख्या बहुत ज़्यादा है। अगर किताबें बताएंगे तो इतनी किताबें हैं कि उसको अगर आप पढ़ेंगे तो फिर आप सिलेबस के पीछे ही केवल रह जाएंगे। मैं उसी पे बात करूंगा जो कि एकदम इंपॉर्टेंट है, जहाँ से क्वेश्चन रिपीट होते हैं। तो दो किताबें, उन दोनों में से एक किताब होनी चाहिए। पहले है एन सी ई आर टी सार संग्रह। ये किताब बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें से आप पढ़ेंगे तो आपको खुद लगेगा कि हाँ ये किताब वाकई में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही डिटेल वाइज सारी जानकारियाँ इसमें हैं, वो भी एन सी ई आर टी के पैटर्न पे। तो इसको अगर आप पढ़ रहे हैं तो मान के चलिए कि तीस से बत्तीस क्वेश्चन यहीं से आपको मिल जाएंगे। दूसरा जो कि सबके पास होता ही है वो है लूसेंट। अगर लूसेंट है तो, तो बहुत अच्छा है। देखिए लूसेंट को मैंने किस तरीके से पढ़ा है। अगर आप भी चाहते हैं कि सिलेक्शन आपका हो जाए तो जीके के लिए इन दोनों पुस्तकों में से एक पुस्तक होनी चाहिए। लेकिन अगर आपके पास कोई भी पुस्तक नहीं है तो आप एन सी ई आर टी सार संग्रह ही लेंगे, ठीक है। अगर आपके पास कोई पुस्तक नहीं है तो आप इसी को लीजिए। लूसेंट ठीक है, वो भी ये बहुत पुराना है, लेकिन अगर आपके पास कोई पुस्तक नहीं तो एन सी ई आर टी सार संग्रह लीजिए। इसको देखिए एस एस पी जो है महेश कुमार बड़वाल जी, उन्हीं के द्वारा लिखा गया है और ये वाकई में बहुत ही बेस्ट पुस्तक है और बहुत ज़्यादा पैसा भी नहीं है इसको, ढाई तीन सौ में मिल जाएगा बहुत आराम से। तो आपको बेस्ट बुक भी बता दिया गया, कैसे पढ़ें वो भी बता दिया गया। स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी खुद की, आप दूसरे के टाइम टेबल से दूसरे के स्ट्रेटजी से नहीं पढ़ पाएंगे, लेकिन जो स्ट्रेटजी है जो कम समय में अप्लाई किया जाता है उसको हम बता दिए। अगर आप इस तरीके को फॉलो करेंगे बहुत आराम से आप सफलता प्राप्त कर लेंगे। तो दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा और इस वीडियो का लाइक है कम से कम पचास लाइक तो होना ही चाहिए। तो इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।